Hello everyone, I am doctor Kanishka Kaushik, welcome you all on Toppers Stop. So इस वीडियो में हम पार्ट 17 को डिस्कस करते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि इसका जो PDF लेक्चर है वो आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और उसके साथ ही don't forget to subscribe and like our video. तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट हम न्यूज़ शुरू करते हैं ventilator intervention technology accessible locally, that is VITAL से। तो वाइटल है क्या? देखिए नासा के जो इंजीनियर्स है उन्होंने एक new easy to build high pressure ventilator को बनाया है ताकि कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स को ट्रीट किया जा सके। तो ये देखिए अब नासा ने इसको डेवलप किया है, तो ये आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेक्शन से रिलेटेड कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसरो और नासा से रिलेटेड न्यूज़ आपसे बार बार पूछी जाती है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी कि पहली बात तो इसको नासा ने किया है, क्योंकि I know आपके सामने बहुत लंबी लिस्ट है कि कोई प्लेटफॉर्म डेवलप हो रहा है, कोई ऐप डेवलप हो रहा है, कोई वेंटिलेटर हो रहा है, कोई टेक्नोलॉजी हो रही है कोविड नाइन्टीन के चलते, बट है यार ये स्टफ आपको करना पड़ेगा याद अच्छे तरीके से। तो मेक श्योर कि आप इस चीज़ को रिवाइज़ करते रहे। तो नासा ने इसको डेवलप किया और ये जो डिवाइस है इसको वाइटल का नाम दिया गया है, मतलब ventilator intervention technology accessible locally. तो ये बेसिकली क्या है कि पेशेंट्स जो माइल्डर सिम्टम्स क्या है, मतलब कि कोरोना वायरस के पेशेंट है बट उनके अंदर जो सिम्टम्स है वो थोड़े कम है, तो उनके लिए स्पेसिफिकली जो वेंटिलेटर है वो बनाया गया है, क्योंकि जो ट्रेडिशनल वेंटिलेटर्स है उनको चाहते हैं कि जो सीरियस पेशेंट्स है सिर्फ उनके पास जाए, तो इस वजह से इसको एज एन ऑल्टरनेटिव यहाँ पे बनाया गया है। तो जो वाइटल है वो फास्टर भी बिल्डअप हो जाता है और मेंटेन भी ईजिली हो जाता है कंपेयर टू ट्रेडिशनल वेंटिलेटर। और यहाँ पे इसके बहुत सारे फ्यूअर पार्ट्स जिसमें बेसिकली इसको करंटली अवेलेबल करा सकते हैं विदाउट एग्जिस्टिंग सप्लाई चेन्स, मतलब कि एग्जिस्टिंग सप्लाई चेन्स के अंदर जो ऑल्ट्रेशन आ रखी है अभी चलते हुए, तो उसका इसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इजीली इसकी सप्लाई हो सकती है। Next we discuss most important news, innovate for a green future. तो देखिए innovate for a green future जो है ये थीम है किसकी, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल डे 2020 की। तो देखिए वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे 2020 जो है वो 26 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है और अब की बार जो थीम रखी गई है वो है the innovate for a green future. तो थीम आपको याद रखनी है अपने एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से। उसके बाद देखिए कि 26 अप्रैल को इसे एनुअली सेलिब्रेट किया जाता है और ये जो इवेंट है ये किसके थ्रू एस्टेब्लिश किया जाता है और कब किया गया था, तो world intellectual property organisation that is W I P O जो है उसके थ्रू 2000 में सबसे पहले इस इवेंट को एस्टेब्लिश किया गया था। और इस इवेंट के अंदर बेसिकली अवेयरनेस रेस की जाती है पेटेंट्स के बारे में, कॉपीराइट्स क्या होते हैं, ट्रेडमार्क्स क्या होते हैं और जो डेली लाइफ के ऊपर इन चीज़ों का इफेक्ट पड़ता है उसके बारे में बताया जाता है। तो देखिए एक चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी है, एक तो ये कि 2000 से इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करना शुरू किया गया था। दूसरी चीज़ जो 26 अप्रैल है वो ही क्यों चूज़ किया गया था, क्योंकि देखिए 26 अप्रैल को ही क्या हुआ बाई चांस कि कोइंसिडेंस।
से यही डेट थी जिसमें कि कन्वेंशन एस्टेब्लिश हुआ था वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन का, जो कि 1970 में इन्फोर्स हो गया था, मतलब अच्छी तरीके से एस्टेब्लिश हो गया था, आ गया था एक्शन के अंदर। तो ये वाली जो डेट थी ये कोइंसाइड कर रही थी, तो फाइनली 26 अप्रैल को ये डे के लिए चूज़ किया गया। तो यहाँ पे डब्ल्यू आई पी ओ के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये है क्या। तो ये एक ग्लोबल फोरम है जो कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से डील करता है, उसकी सर्विसेज हो गई, पॉलिसी, इंफॉर्मेशन, कॉपरेशन, हर किसी से डील करता है। और उसके बाद एक चीज़ आपको याद रखनी है कि ये यूएन की एक स्पेशलाइज एजेंसी है जो कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से डील करती है और इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1967 में। तो देखिए कंफ्यूज नहीं होना है, एस्टेब्लिश किया गया था 1967 में बट इन्फोर्स हुई थी, मतलब कि ये एक्शन में आई थी 1970 में। और जो डब्ल्यू आई पी ओ का जो इवेंट ऑर्गेनाइज किया जाता है वो हुआ था 2000 में। तो ये तीनों ईयर्स के बीच में आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। उसके बाद अगर हम हेडक्वार्टर देखते हैं तो जिनेवा स्विट्ज़रलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर, और ये भी आपसे पूछे जाते हैं। मेंबरशिप इसकी 193 मेंबर स्टेट्स की है। और अगर हम पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं कि कौन इसको हेड करता है तो UN economic and social council जो है वो इसे हेड करेगा। तो दो चीज़ें अब आपको डिफरेंस याद रखना है। एक तो ये जो यूएन का स्पेशलाइज एजेंसी है ये इसका टाइप है, ये यूएन जो है ये इसकी हेड नहीं है, मतलब पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है UN economic and social council. तो जनरल असेंबली नहीं है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है। Next news is credit risk fund. तो देखिए क्रेडिट रिस्क फंड न्यूज़ में अभी क्यों है, क्योंकि अभी जिस तरीके से सीवियर मार्केट डिसलोकेशन चल रही है और इलिक्विडिटी हो रखी है, मतलब मार्केट में पैसा कम है, तो यहाँ पे एक फ्रैंकलिन टेम्पलेटन म्यूचुअल फंड्स है जो कि नाइन्थ लार्जेस्ट है कंट्री के अंदर। उन्होंने ये डिसाइड किया है कि जो six yield oriented manage credit funds हैं ये उनको वाइंड अप कर देंगे और क्रेडिट रिस्क फंड जो है इसमें से भी एक माना गया। तो ये जो क्रेडिट रिस्क फंड है ये होता क्या है बेसिकली, तो क्रेडिट से आप क्या समझते हैं? देखिए दो चीज़ें होती है, एक होता है क्रेडिट, एक होता है डेबिट। तो डेबिट क्या होता है कि जब कोई चीज़ कट आउट हो जाती है आपके आपके पास जो पैसा है, और क्रेडिट क्या होता है कि जब आप किसी से कुछ ले रहे हैं, किसी भी तरीके का क्रेडिट अगर आप सिंपल सा कहें तो एक तरीके से एहसान हो गया, या फिर किसी चीज़ की आपको ज़रूर आपके पास चीज़ नहीं थी, किसी और से आपने लिया तो वो क्रेडिट हो गया। तो क्रेडिट अगर आप किसी से लेते हैं तो उसके बदले में आप उसको कुछ देते हैं। अगर हम मनी प्रोस्पेक्टिव में ये बात करते हैं तो अगर आप किसी से क्रेडिट लेंगे तो आप उस को इंटरेस्ट देंगे, और जब आप उसको इंटरेस्ट देंगे तो वो आपके ऊपर एक तरीके से डेप्ट हो जाएगा, कर्जा हो जाएगा। तो क्रेडिट रिस्क फंड जो होता है वो डेप्ट फंड होता है। एक तो ये चीज़ आप याद रखिएगा बिल्कुल अच्छे से। उसके बाद देखिए आपको ये याद रखना है कि ये किस प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है। तो high risk high reward principle के ऊपर ये वर्क करता है। हाई रिस्क का क्या मतलब है कि ये जो क्रेडिट रिस्क फंड्स होते हैं इसमें जो भी इन्वेस्टमेंट होती है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा हाई रिस्क होता है कि क्या उनको इन्वेस्टमेंट के ऊपर प्रॉफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। बट ये जो हाई रिस्क होता है अगर ये मतलब कि सक्सेसफुल हो जाता है तो उसके ऊपर हाई रिवॉर्ड भी मिलता है, मतलब बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिलता है, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है। तो ये वाला प्रिंसिपल आपको याद रखना है। तो यहाँ पे बेसिकली अगर डेफिनेशन से हम देखें तो क्रेडिट फंड्स जो होते हैं उनमें से जो सिक्सटी परसेंट होता है वो पोर्टफोलियो उन बॉन्ड्स के ऊपर इन्वेस्ट किया जाता है जो कि ए डबल ए मतलब डबल ए रेटेड होते हैं या उससे थोड़े से कम होते हैं। तो यहाँ पे इन्वेस्टर्स जो है उनको ये पता होता है कि वो रो लो रेटेड पेपर्स जो है उनके ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब ये लो रेटेड पेपर्स के ऊपर इन्वेस्ट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि देखिए अगर कोई चीज़ अच्छी निकल रही है तो तभी तो उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट होगी। तो लो रेटेड पेपर्स के ऊपर इन्वेस्ट करने का क्या मतलब है? देखिए एक चीज़ समझिए कि जो हाई रेटेड बॉन्ड्स होते हैं कंपनीज के वो सिक्योर तो होते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों ने उसको इन्वेस्ट किया होता है, एक सिक्योरिटी होती है उसके पीछे, बट वो बहुत लोअर इंटरेस्ट रेट ऑफर करते हैं। वहीं पे जो क्रेडिट रिस्क फंड होते हैं वो लोअर रेटेड बॉन्ड्स के ऊपर इन्वेस्ट करते हैं जिसमें रिस्क बहुत ज़्यादा होता है बट रिटर्न जो होता है वो बहुत हायर होता है क्योंकि इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा हाई पे किया जाता है। इसी वजह से इसको ये कहा गया था कि high risk high reward principle के ऊपर ये वर्क करता है। उसके बाद देखिए कि जो फंड मैनेजर्स होते हैं वो अपनी रिस्क को लो कैसे करते हैं, हायर डाइवर्सिफिकेशन स्ट्रेटेजी से। हायर डाइवर्सिफिकेशन स्ट्रेटेजी क्या होती है कि जो स्कीम होती है उसको डाइवर्सिफाई किया जाता है, मतलब कि एसेट साइड्स पे ज़्यादा से ज़्यादा उसको डाइवर्सिफाई किया जाएगा। और जिस तरीके से डाइवर्सिफाई होगा तो उसमें क्या होगा कि अगर बाई चांस डिफ़ॉल्ट हो भी जाता है वन और टू मोर कंपनी से तो जो एंटायर पोर्टफोलियो है वो उससे अफेक्ट नहीं होगा। और अगर ये जो स्कीम है ये वेल डाइवर्सिफाई होगी लाइबिलिटी साइड से तो बेसिकली वन और टू इन्वेस्टर्स जो है जिनको रिडेम्पशन चाहिए भी, तो उसको जो फंड हाउस जो है पूरा वो पूरा सेल के लिए नहीं जाएगा, मतलब कि थोड़ा बहुत उनको कंपनसेट करके रह दिया जाएगा। Next we discuss IIT Delhi Prakriti to predict district state wise COVID nineteen transmission. तो प्रकृति के बारे में डिस्कस करते हैं इसमें। रिसर्चर जो है आईआईटी दिल्ली के अंदर उन्होंने एक वेब बेस्ड डैशबोर्ड क्रिएट किया है जिसमें कि जो कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड स्प्रेड है उसको प्रिडिक्ट किया जा सकता है। तो एक तो ये चीज़ याद रखिएगा आईआईटी दिल्ली ने इसको किया है। उसके बाद ये देखिए कि ये जो प्रकृति है that is prediction and assessment of corona infection and transmission in India, ये एक मोबाइल फ्रेंडली डैशबोर्ड है जिसमें कि बेसिकली स्टेट वाइज और डिस्ट्रिक्ट वाइज प्रिडिक्शंस की जाती है कि कोविड नाइन्टीन के केसेस कितने ज़्यादा है। और ये जो प्रिडिक्शन की जाती है ये थ्री वीक्स पीरियड के लिए की जाती है और इसको हर हफ्ते मतलब वीकली बेसिस पे अपडेट किया जाता है। तो ये वाले पॉइंट्स आपको याद रखने हैं कि एक तो किस लेवल पे किया जा रहा है, स्टेट वाइज और डिस्ट्रिक्ट वाइज किया जा रहा है, और कितने टाइम पीरियड के बाद किया जा रहा है, ये चीज़ें भी आपको याद रखनी है। तो देखिए प्रकृति जो है वो बेसिकली are note value के ऊपर डिस्ट्रिक्ट और जो स्टेट है उस पर वर्क करती है। अब ये are note value क्या होती है, ये जो ज़ीरो दिख रहा है आपको आर के आगे, ये ज़ीरो नहीं है, इसको हम नोट कहते हैं। इसका मतलब ये है are note value ये दिखाता है कि एक पर्सन जो इन्फेक्टेड था उसने कितने लोगों पे ये स्प्रेड किया। तो ऐसे करके अगर मान लीजिए कि चार इन्फेक्टेड पर्सन थे और उन्होंने ऐसे इन्फेक्ट किया, स्प्रेड किया इन्फेक्शन को, तो ये जो चार है वन टू थ्री फोर, ये फोर क्या हो गई, are not value हो गई। तो are not value क्या है बेसिकली कि कितने परसेंट इन्फेक्टेड है जिन्होंने औरों को भी स्प्रेड किया है डिजीज़ को। तो are not is district और स्टेट के अंदर किया जाता है। और देखिए यहाँ पे जो डाटा अवेलेबल होता है वो ministry of health and family welfare के थ्रू होता है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और डब्ल्यू एच ओ के थ्रू प्रोवाइड किया जाता है। Next we discuss chemical and petrochemical industry. तो देखिए इससे रिलेटेड अभी न्यूज़ क्यों आई है, क्योंकि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि यूनियन मिनिस्टर फॉर केमिकल और जो फर्टिलाइजर्स है उन्होंने केमिकल और पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ को कंग्रेचुलेट किया है, क्योंकि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि केमिकल और जो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ है वो टॉप मोस्ट एक्सपोर्टिंग सेक्टर बन गई है। और ये पॉइंट आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because अगर आपको याद हो रहा, आपने मेरी वीडियो देखी हो जो Industrial Production इंडेक्स है उसके बारे में, तो मैंने वहाँ पर आपको पूरी डिटेल्स बताई थी और उसमें केमिकल और जो पेस्टिसाइड सेक्टर था वो बहुत पीछे जाके था, मतलब जिसमें जो रैंकिंग्स दी गई थी। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, लिंक मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, वो ज़रूर वीडियो को देखिएगा, वो आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। और अब ये वाला जो पॉइंट है वो उस वीडियो में ऐड ऑन हो जाएगा। अगर अभी जस्ट करंट सिचुएटेड आप देखिए, सिचुएशन आप देखेंगे तो जो केमिकल एंड पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री है वो टॉप मोस्ट एक्सपोर्टिंग सेक्टर बन चुकी है कंट्री की फर्स्ट टाइम में। तो यहाँ पे उनके साथ जो मिनिस्टर उन्होंने ये भी इन्फॉर्म किया है कि अप्रैल 2019 से लेकर जनवरी 2020 तक जो एक्सपोर्ट होगा केमिकल्स का वो 7.43% तक ग्रो होगा प्रीवियस कोरस्पॉन्डिंग पीरियड से, और जो टोटल एक्सपोर्ट है केमिकल्स का इस पीरियड के टाइम में वो 2.68 लाख करोड़ रुपीस तक पहुंच जाएगा, जो कि कॉन्स्टिट्यूट करता है 14.35% ऑफ टोटल एक्सपोर्ट। तो ये वाले जो फैक्ट्स है, डाटा है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट अब हम क्वेश्चंस के ऊपर आ जाते हैं। अभी तक अगर लेक्चर पसंद आया और वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिएगा, वीडियो को like कीजिएगा। चलिए अब हम क्वेश्चंस को शुरू करते हैं। क्वेश्चंस को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक कंप्लेन है कि आप लोग जो हैं इस वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, आप उसको स्किप करते हैं, सीधा आप क्वेश्चन सेक्शन में आते हैं, उसे आंसर करते हैं। ये चीज़ सही नहीं है, इससे हमारी वीडियोस जो है उनकी क्वालिटी ख़राब हो रही है, आगे वो नहीं जा पा रही है, तो ये हमारे चैनल पे इफेक्ट कर रहा है। तो प्लीज़ आप ऐसे मत कीजिए, आप हमारे सिंसियर स्टूडेंट्स हैं, प्लीज़ एथिकली वर्क कीजिए, हम आपसे यही एक्सपेक्ट करते हैं। तो देखिए पहले मैंने जो क्वेश्चन लिखा था वो था UCPMP code मैंने पूछा था, जिसमें कि न्यूज़ में ये बेसिकली है, और पूछा था कि ये किससे रिलेटेड है। तो ए ऑप्शन था बुक्स, बी है प्लास्टिक, सी था फार्मास्यूटिकल्स और डी था स्टील। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन मतलब जवाब दिया सबसे पहले वो स्टडी देवेश नाम का एक चैनल है, देवेश, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने सबसे पहले इसे अटैम्प्ट किया है। सो I wish कि आप ऐसे ही कंसिस्टेंट रहेंगे Toppers Stop के साथ और अपना एम जल्दी से जल्दी अचीव करेंगे। जिन स्टूडेंट्स ने इसको नहीं अटैम्प्ट किया था मैं उन्हें बता दूं कि जो सी क्वेश्चन ऑप्शन है वो सही है, फार्मास्यूटिकल्स इसका सही आंसर है। तो यहाँ पे मैं एक बार आपको एक्सप्लेनेशन भी दे देती हूँ। देखिए UCPMP कोड जो है वो एक वॉलंटरी कोड है जिसको कि डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स के थ्रू इशू किया जाता है। और यहाँ पे बेसिकली देखिए इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनीज जो है उनकी मार्केटिंग प्रैक्टिसेस से ये रिलेटेड है, मतलब कि जो मेडिकल डिवाइसेस इंडस्ट्री है उनको कहा जाता है कि आप जितनी भी अपनी प्रैक्टिसेस कर रहे हैं उनको एथिकली करें। तो यहाँ पे जो एप्लीकेबिलिटी की गई है प्रेजेंट टाइम में, तो UCPMP code जो है वो एप्लीकेबल होगा फार्मास्यूटिकल कंपनीज के ऊपर, जितने भी मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स है उनके ऊपर, जितने भी एजेंट्स हैं फार्मा कंपनीज के, जैसे डिस्ट्रीब्यूटर्स हो गए, होलसेलर्स हो गए, रिटेलर्स हो गए, उन सबके ऊपर ये अप्लाई होगा, जिसमें कि ये कहा जाएगा कि आप किसी को ब्राइब नहीं कर सकते हैं, आप किसी तरीके की गिफ्ट्स नहीं दे सकते हैं, या फिर और कोई इस तरीके की एडवांटेजेस सिचुएशन नहीं दे सकते हैं कि जो डॉक्टर्स है या फिर जो मेडिकल इंडस्ट्रीज़ है वो एक कंपनी को स्पेसिफिकली प्रमोट करे। तो चलिए आज के क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। I know थोड़ा फॉन्ट कम है आ, इसका, बट है ना ये ऑप्शंस के बीच में गैप था तो आई कांट do anything. तो फर्स्ट ऑप्शन जो है मैं रीड कर देती हूँ आपके सामने, उसके बाद आप अटैम्प्ट कीजिएगा। With reference to the World Intellectual Property Day 2020 consider the following statement. तो World Intellectual Property Day 2020 जो है उससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट आपको बताना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि World Intellectual Property Day 2020 is being celebrated on 26 April with the theme innovate for a green future. तो यहाँ पे कहा गया है कि 26 अप्रैल को जो सेलिब्रेट किया गया है उसकी थीम थी innovate for a green future. और जो सेकंड स्टेटमेंट है वो ये है कि 26 अप्रैल वो chosen as the date because it coincides with the date on which the convention establishing the World Intellectual Property Organization enter into force in 1970। तो यहाँ पे कहा गया है कि ये डेट जो है ये कोइंसाइड करती है जो बेसिकली कन्वेंशन एस्टेब्लिश हुआ था वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन का 1970 में जो एनफोर्स हुई थी। और अब आपके सामने ऑप्शन है A one only, B two only, C both one and two, D neither one nor two. तो वीडियो को पोस्ट कीजिए और इसे अटैम्प्ट कीजिए। ओके डन। तो देखिए सी ऑप्शन जो है वो यहाँ पे करेक्ट है क्योंकि ये दोनों ही स्टेटमेंट मैंने आपको बताई थी बिल्कुल सही है। Next question is with reference to Prakriti, that is prediction and assessment of corona infection and transmission in India, consider the following statement. तो प्रकृति के बारे में आपको बताना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है ये मोबाइल फ्रेंडली डैशबोर्ड है जिसमें कि डिटेल दी जाती है स्टेट वाइज और डिस्ट्रिक्ट वाइज प्रिडिक्शंस के बेसिस पे कोविड नाइन्टीन केसेस के। ये थ्री वीक पीरियड के बाद पब्लिश होता है और अपडेट होता है वीकली बेसिस पे। और जो सेकंड है वो स्टेटमेंट है कि it is developed by DRDO. तो ए ऑप्शन आपके पास one only, two is B only, C both one and two and D neither one nor two. एक तो एक बार वीडियो को पोस्ट कीजिए और इसे अटैम्प्ट कीजिए। ओके डन। तो देखिए वन ऑप्शन जो है ए ओनली वो सही है, ये डीआरडीओ के थ्रू नहीं बनाया गया बल्कि आईआईटी दिल्ली के थ्रू बनाया गया है। Next question is with reference to credit risk funds consider the following statement. तो फर्स्ट स्टेटमेंट है आपके सामने कि ये डेप्ट फंड्स है जो कि प्ले करते हैं on the principle high risk high reward के। और जो सेकंड स्टेटमेंट आपके सामने वो ये है कि क्रेडिट फंड्स जो हैं वो हमेशा 95% ऑफ जो पोर्टफोलियोज जो है बॉन्ड्स का वो इन्वेस्ट करते हैं जो कंपनीज डबल ए रेटेड होती है या उससे बिलो होती है। तो फर्स्ट ऑप्शन है आपके पास ए ओनली, बी है टू ओनली, फिर है C both one and two, D neither one nor two. तो वीडियो को पोस्ट कीजिए, जिससे टाइम कीजिए। ओके डन। तो देखिए यहाँ पे जो सेकंड स्टेटमेंट है वो गलत है, सिर्फ फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। तो A option one only because 95% नहीं 65% जो पोर्टफोलियो है बॉन्ड्स का ये उसके ऊपर अप्लाई करता है। अब ये वाला जो क्वेश्चन है ये आपका कल के लिए है, आप इसे कमेंट सेक्शन में करेंगे। मैं अगेन कह रही हूँ कि पहले वीडियो को देखेंगे पूरा, फिर क्वेश्चन सेक्शन में आएंगे और इसको अटैम्प्ट करेंगे, वरना फिर मैं आगे से क्वेश्चन नहीं दूंगी इस तरीके से। तो फर्स्ट इज वाइटल आ गया, ventilator intervention technology accessible locality recently seen in news was developed by A NASA, B ISRO, C DRDO, D none of the above. तो इसको कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। So don't forget to subscribe our channel and like our video. Thank you so much.